Now let's begin ना। क्वेश्चन नंबर वन क्या बोलता है कि consider the following statement with reference to the Theosophical Society. ठीक है, पहला स्टेटमेंट बोल रहा है कि थियोसॉफिकल सोसाइटी को बनाने वाले थे, बना था न्यूयॉर्क में, ये वैसे 1875 में सही है, by madam H P Blavatsky, a Russian lady, and Henry Steel Olcott, an American colonel. Got it ना। पहला स्टेटमेंट ये है कि इनको बनाने वाले दो लोग थे और ये न्यूयॉर्क में बना था 1875 में, ये सोसाइटी को फाउंड किया गया था। गॉट इट ना। सेकेंड पॉइंट ये बोलता है कि इसका मेन ऑब्जेक्टिव ये था कि यूनिवर्सल ब्रदरहुड, भाईचारा, okay, of man without any distinction of race, colour, creed, and to promote the study of modern scientific philosophy. यानी कि हम रंग भेद नहीं करेंगे, हम जात में भेद नहीं करेंगे, हम किसी भी तरह का भेदभाव नहीं करेंगे और हम लोग प्रमोट करेंगे जो मॉडर्न साइंटिफिक थिंकिंग है, ठीक है, समझ में आ रहा है, उसको करेंगे। तो ये दो स्टेटमेंट है, कौन सा स्टेटमेंट सही है? रियलिटी ये है कि मॉडर्न साइंटिफिक फिलॉसफी का बढ़ावा देने के लिए थियोसॉफिकल सोसाइटी को नहीं बनाया गया था। थियोसॉफिकल सोसाइटी बनाया गया था ताकि जो भारत की प्राचीन सभ्यता है, जो प्राचीन फिलॉसफीज हैं, उनको लाया जाए। गॉट इट ना। और आ, ये दोनों ने स्थापना की थी। जब मद्रास अडियार में इसका, इसका हेडक्वार्टर है वो शिफ्ट हुआ, यहाँ पर थियोसॉफिकल सोसाइटी अपना प्रचार प्रसार करने लगा। ओके, उसके बाद फिर मैंने ये भी बताया था कि क्या नाम था, एनी बेसेंट इसकी हेड बनी। ओके, उसके बाद फिर मैंने जड्डू कृष्णमूर्ति के बारे में भी बताया था कि एनी, एनी बेसेंट ने उनको गोद लिया था, समझ में आ रहा है। और जड्डू कृष्णमूर्ति आ, एक बहुत ही बड़े दार्शनिक बने, फिलॉसफी के टीचर बने। गॉट इट ना। तो हम लोगों ने इन सारे चीज़ों को डिस्कस किया था और जो पॉइंट है, जो कॉन्सेप्ट है थियोसॉफिकल सोसाइटी से रिलेटेड, वो क्या बोलता है कि जो प्राचीन सोच है, जो एंशिएंट फिलॉसफी है ना, उसको बाहर लाने का थियोसॉफिकल सोसाइटी काम किया है, ना कि मॉडर्न साइंटिफिक थ्योरीज को। तो सेकेंड पॉइंट जो होगा वो गलत हो जाएगा। जब सेकेंड पॉइंट गलत हो जाएगा तो हमारे पास चाहे तो बचा ए चाहे तो डी, ठीक है, नहीं ये भी गलत हो गया ना, तो ए हुआ ना, वन ओनली, ठीक ना, समझ में आ रहा है, क्योंकि ये पहला वाला सही है। ओके, तो डी तो हो नहीं सकता है, A would be the answer. Now moving toward the next question, question number second. Question number two क्या बोल रहा है, फिर से पढ़ते हैं।
The period between 1905 and 1918 in our national movement is called the era of extremist. ये जो समय था वो गरमपंथी नेताओं का समय था, ये नरम दल के नेताओं का समय नहीं था। नरम दल के नेता जो थे वो अपना प्रभुत्व जो था वो कांग्रेस में खो रहे थे और एक अलग ही टाइप के नेता उभर रहे थे जिसको तुम कह सकते हो कि गरम दल के थे, एक्सट्रीमिस्ट थे, या फिर उनका जो सोच और विचार था वो उग्रवादी था, ठीक है, क्योंकि उनके विचारों को सुन करके क्या हो रहा था, बहुत लोग मर्डर भी कर रहे थे। हम लोगों ने चेपकर ब्रदर के बारे में भी पढ़ा है, गॉट इट ना। सो 1905 से 1918 का जो समय था उस समय एक्सट्रीमिस्ट थे, ओके। ये एक्सट्रीमिस्ट बिलीव करते थे डायरेक्ट political एक्शन को और डिमांड करते थे स्वराज, खुद का राज, सेल्फ रूल को डिमांड करते थे, ठीक है। वेयर एज जो मॉडरेट्स थे, जो नरम दल के नेता थे, वो कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म की डिमांड करते थे कि आप संविधान में संशोधन करके हमें और ज़्यादा से ज़्यादा क्या दें, फ्रीडम दें, हमें और ज़्यादा से ज़्यादा राइट्स दें, ओके। वेयर एज एक्सट्रीमिस्ट का मानना था कि ये सब बकवास बंद करो। 1885 से हम लोग क्या कर रहे हैं, मांग रहे हैं अपना demand. Now this is the time for direct political action, we would be doing certain things जिससे कि तुम्हें प्रॉब्लम होगा और तुम हमें स्वराज दोगे, गॉट इट ना। सो यही जो एक्सट्रीमिस्ट थे उनकी एक ट्रायो थी जिसको तिकड़ी कहते हैं। उस ट्रायो में which, which of the freedom fighter are not considered as trio, कौन इसमें से ट्रायो का पार्ट नहीं है, ओके। सो बाल गंगाधर तिलक अगर ट्रायो की बात करें तो लाल, बाल और पाल, ठीक है। तो पाल हमें दिखाई दे रहे हैं, हमें आ, बाल दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। तो ये दोनों को छोड़ के, तो जिसमें जिसमें भी वन और फोर होगा उसको छोड़ दो, तो आ, इसको छोड़ दो, ठीक है। अब बाकी जिसमें सब आ गया टू थ्री और five, two three five, B answer हो जाएगा। समझ में आया, कोई दिक्कत नहीं है सेकंड क्वेश्चन में। Moving toward the third question. Third question क्या है, which of the following were the immediate cause for the rise of extremism in Indian freedom struggle. अचानक से जो 1905 के बाद हम लोगों को एक्सट्रीमिज्म दिखाई देने लगा, ठीक है, उग्रवादी सोच, उग्रवादी गतिविधियां हमें दिखाई देने लगी, ओके। उसका मेन कारण क्या था?
पहला है reactionary rule of Lord Curzon. Lord Curzon का जो रिएक्शनरी पॉलिसीज थी, कर्जन के बहुत सारे पॉलिसीज थी, ओके, जिसमें कि सबसे इम्पॉर्टेंट था बंगाल पार्टीशन। बंगाल पार्टीशन के अलावा भी जैसे यूनिवर्सिटीज़ एक्ट थे, ओके, प्रेस को कर्ब करने का एक्ट था, बहुत सारे ऐसे पॉलिसीज जो थे जो रिएक्शनरी थे, जिसके पास होने के बाद इंडियन रिएक्ट कर रहे थे। तो क्या वो कारण था, क्या वो तत्कालीन कारण था, इमीडिएट कॉज था? Second point, failure of the moderate to win any notable success other than expansion of the Legislative Council by the Indian Council Act 1892. अठारह सौ बानवे में जो संविधान में संशोधन के लिए इंडियन काउंसिल एक्ट पास हुआ था, जिसके तहत लेजिस्लेचर जो थी उसमें सीटों का बढ़ावा किया गया था, सीटों को बढ़ाया गया था, उसके अलावा और कोई प्रभाव डाल ही नहीं पाए थे मॉडरेट। तो क्या अठारह सौ बानवे का ये जो एक्ट था वो तत्कालीन कारण था जिससे कि एक्सट्रीमिज्म पनपा? तीसरा point, the ill treatment of Indian in South Africa on the basis of colour of skin. ठीक है, क्या रंग भेद की जो नीति साउथ अफ्रीका में अपनाई जा रही थी वो एक बहुत बड़ा कारण था, वो तत्कालीन कारण था जिसके वजह से भारत में एक्सट्रीमिज्म जो है, उग्रवाद जो है वो फैल गया, बढ़ गया। ठीक है, अपना ठिकाने नहीं है, अफ्रीका में क्या हो रहा है उससे क्या ही मतलब होगा, मतलब होगा लेकिन वो ब्रॉड कॉन्सेप्ट में आ जाएगा, वो तत्कालीन कारण नहीं होगा। गॉट इट ना? सो ये तीन पॉइंट थे। तुम्हें क्या लगता है वो तुम लोगों ने मार्क कर लिया होगा। Let me tell you the exact answer. आप लोग मार्क करते जा रहे हो ना, सही है कि गलत है? ठीक है, तो इल ट्रीटमेंट ये नहीं होगा, ये अठारह सौ बानवे वाला ये नहीं होगा। आंसर होगा तुम्हारा reactionary rule of Lord Curzon, only one would be the answer. ठीक है, जिसका सही है उसका सही है, जिसका गलत है उसका गलत है। Which of the following movement was not led by M K Gandhi? Gandhi ने आते के साथ चंपारण सत्याग्रह किया, फिर अहमदाबाद मिल वर्कर स्ट्राइक के लिए उन्होंने खुद बोला कि अगर नहीं तुम्हारा वेतन बढ़ाता है, ठीक है, तो हम खुद सत्याग्रह आमरण अनशन करेंगे। ठीक है, और फिर खेड़ा सत्याग्रह में भी वो थे, गॉट इट ना, पर बरदौली सत्याग्रह में वो कभी नहीं थे। बरदौली सत्याग्रह में कौन थे? सरदार वल्लभ भाई पटेल थे। गॉट इट ना। तो डायरेक्ट इन्वॉल्वमेंट नहीं था, no was not led by Mahatma Gandhi. ठीक है, नेक्स्ट में चलते हैं। ये क्वेश्चन नंबर फाइव है। Which of the following is Ramsay MacDonald associated with? देखो रैमसे मैकडोनल्ड कौन थे? ब्रिटेन के प्राइम मिनिस्टर थे।
और इन्हीं की अध्यक्षता में राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस हो रहा था। समझ में आ रहा है? जब राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस हो रहा था तो जब गांधी जी पहुँचे थे, ठीक है, जब गांधी चचा पहुँचे यहाँ पर, तो क्या बोला गया उनसे कि कॉम्युनल अवार्ड दिया जाएगा, because Ambedkar was demanding communal award, ठीक है, कि हम जो हैं दलित बैकग्राउंड से बिलोंग करते हैं और दलितों को क्या मिलना चाहिए, सेपरेट इलेक्टोरेट मिलना चाहिए। समझ में आ रहा है? तो रैमसे मैकडोनल्ड ने बोला ठीक है, मिल जाएगा। तो कॉम्युनल अवार्ड फॉर दलित जो है ना, वो रैमसे मैकडोनल्ड से जुड़ा हुआ है। वो किससे जुड़ा हुआ है? सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस से जुड़ा हुआ है, ठीक है। अगर नोट्स में नहीं है तो इसको क्या करना है, लिख लेना है। ओके, नेक्स्ट, कुछ ऐसे पॉइंट आएँगे जो कि नोट्स में नहीं होंगे, जो तुम्हें एड ऑन्स करने होंगे। Okay, next, with respect to the moderates extremist reunion in 1916, 1916 में जो मॉडरेट और एक्सट्रीमिस्ट के बीच में, देखो तुम्हें पढ़ाए हैं हम कि 1907 में स्प्लिट हो गया था, जिसका नाम सूरत स्प्लिट था। एक्सट्रीमिस्ट अलग हो गए थे, मॉडरेट्स अलग हो गए थे। ये कैरेट एंड स्टिक की पॉलिसी फिर उसके बाद स्टार्ट हुई थी। कैरेट दिया गया था मॉडरेट्स को, स्टिक दिया गया था एक्सट्रीमिस्ट को, एक्सट्रीमिस्ट को तितर बितर कर दिया गया था। समझ में आ रहा है? और उसके बाद फिर 1907 के बाद 1916 में जाके, जब 1914 या 15 में बाल गंगाधर तिलक जेल से बाहर निकलते हैं, आई थिंक 14 में निकलते हैं, उसके बाद फिर वो सक्रिय राजनीति में आने की कोशिश करते हैं। होम रूल लीग की स्थापना होती है, वो और एनी बेसेंट करती हैं आगे चलकर। तो उसी समय 1916 में क्या होता है, ये जो नरमपंथी और गरमपंथी थे, ठीक है, उन दोनों में समझौता भी हो जाता है। तो उसी से रिलेटेड कुछ पॉइंट्स हैं, उसको समझना है, उसको एनालिसिस करना है। पहला पॉइंट जो है, to allay moderate suspicion Tilak declare that he supported reform of administration and not an overthrow of the government. Hindi में इसका मतलब यही हो गया सिंपल भाषा में कि तिलक जो सस्पिशन था मॉडरेट का कि तुम फिर आके फिर से कहीं हंगामा करने लगे तो फिर तुमसे तुम बोलने लगे डायरेक्ट एक्शन लोगे, तुम फिर से स्वराज की डिमांड करने लगोगे, ठीक है, तो उसको पहले छोड़ो और बोलो कि कॉन्स्टिट्यूशन रिफॉर्म जो है वो करवाना सही है। तो ये वही तिलक के लिए वही था कि बोलो पाकिस्तान जिंदाबाद, ठीक ना, तिलक कभी नहीं बोलेगा, गॉट इट ना, हिंदुस्तान जिंदाबाद बोल देगा, पाकिस्तान जिंदाबाद नहीं बोलेगा तिलक, ठीक है। तो तिलक कभी नहीं, तिलक ने बोला कि हम क्या करेंगे ना कि वो जो मेरा सपना था कि स्वराज का, उसको हम त्याग देंगे, नेवर।
ठीक है, तो पहला पॉइंट जो है वो गलत हो जाएगा। Death of Gokhale and Dadabhai Naoroji, ठीक है, दादा भाई नौरोजी का, गोखले का, who led to the moderate opposition to extremist facilitated the reunion. बोल रहा है कि क्योंकि गोखले मर गए थे उस समय तक, दादा भाई नौरोजी मर गए थे उस समय तक, इसीलिए जो मॉडरेट और एक्सट्रीमिस्ट के बीच में जो कड़वाहट थी, क्योंकि वही रोक रहे थे कि नहीं, गोखले बोल रहे थे नहीं तिलक को नहीं लाने देना है, तिलक की आइडियोलॉजी अलग है, कांग्रेस की आइडियोलॉजी अलग है, तो क्योंकि वो मर गए थे उस समय तक, इसीलिए इन दोनों एक्सट्रीमिस्ट और जो मॉडरेट हैं उनमें समझौता हो पाया 1916 का लखनऊ सेशन में। तो क्या ये सही है? तो ये बिल्कुल गलत है, क्योंकि दादा भाई नौरोजी की मृत्यु होती है तुम्हारा 1917 में, ठीक है, 1917 में इनकी मौत होती है। गॉट इट ना? सो सेकेंड पॉइंट जो है वो गलत है। तो इसका क्या हुआ, पहला भी गलत हो गया, दूसरा भी गलत हो गया, डी आंसर हो गया, ठीक ना? ओके, आगे बढ़ते हैं।
Sir not correct sir तो बहुत
Which of the above statement are not correct, यानी इनकरेक्ट है, तो दोनों इनकरेक्ट है। सी वेरी गुड, ठीक है, सी इनकरेक्ट है, दोनों इनकरेक्ट है, इनकरेक्ट था। Which of the following is not correct, यही है, थोड़ा ध्यान से पढ़ो। ओके नेक्स्ट, मैं, मैं अपने लिए भी बोल रहा हूँ, ध्यान से पढ़ो, ठीक है। Which of the following law commission first recognise the voting right of women in India, ठीक ना। अब मुझे तो आधा घंटा में ख़त्म करना है, तुम लोगों को तो मैंने कितना घंटा दिया, डेढ़ घंटा दिया ना तीस क्वेश्चन के लिए, मुझे तो अभी पंद्रह बीस मिनट में ख़त्म कर देना है। तुम लोग तो कम से कम ठीक से पढ़े होगे। किसने गलत किया इनकरेक्ट वाला? तुमने गलत किया ना, तुम हमेशा वही है। अच्छा चलो ध्यान से पढ़ो। Okay, which of the following law commission first recognise the voting right of women in India? Government of India act 1919, और उसके बाद 1900 मेरे ख्याल से 22 से शुरू हो जाता है, जो री-, अ, रीजनल स्टेट्स हैं ना, जैसे बॉम्बे हो गया, जैसे सेंट्रल प्रोविंस हो गया, ये सब में भी, अ, मिलने लगता है। ओके, राइट्स मिलने लगता है, इसको कहते हैं women suffrage, right to vote, womens को वोटिंग का राइट मिलने लगता है आफ्टर 1922, बट इसका मेंशन 1919 में कर दिया गया था। गॉट इट ना? आगे चलते हैं। तुम टिक वर्क कर रहे हो कि नहीं कर रहे हो? अच्छा, मुझे लगा शांति से बैठे हो, लगा सांप वाप सूंघ गया है क्या, क्या हो गया है, सब ठीक तो है। With respect to Rowlatt Act consider the following statement. Rowlatt Act के ऊपर कुछ पॉइंट दिए गए हैं। पहला पॉइंट क्या है? The objective of the act was to continue the repressive provision of the war time defence of India Act 1915 by a permanent law. 1915 से जो रिप्रेशन चल रहा था, जो कानून चल रहा था, वार टाइम था ना, 1914 में वार शुरू हो गया था, तो उसी का कंटिन्यूएशन करने के लिए रॉलत एक्ट को पास किया गया था।
ठीक है, क्योंकि 1918 में ख़त्म हो गया था, उसी का कंटिन्यूएशन के लिए रॉलत एक्ट को पास किया गया था, वही रिप्रेसिव प्रोविजन को जारी रखने के लिए। ठीक है, पहला पॉइंट। दूसरा, government pass Montagu Chelmsford reform and Rowlatt Act that were part of the carrot and stick policy of the British. इसको कैरेट और स्टिक पॉलिसी के तरह भी देख सकते हो कि एक हाथ में रॉलत एक्ट तुम्हें देगा, ठीक है, जो कि रिप्रेसिव पॉलिसी था, जिससे कि भारतों के ऊपर ऑपरेशन किया जाएगा, भारतीयों के ऊपर उनको प्रताड़ित किया जाएगा, और दूसरी ओर तुम्हें रिफॉर्म दिया जा रहा है, मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म दिया जा रहा है, जिसमें कि right to vote for women दे दिया जाएगा, सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली को और थोड़ा बढ़ा दिया जाएगा, इंडियंस को और इंक्लूड कर लिया जाएगा। ठीक है, तो क्या ये कैरेट एंड स्टिक पॉलिसीज के अंदर था? थर्ड पॉइंट है, this act authorise the government to imprison for a maximum period of 2 year without trial any person suspected of terrorism. कोई भी व्यक्ति जिसके ऊपर आशंका है कि वो आतंकवादी गतिविधियां में सम्मिलित होगा, उसे 2 साल के लिए जेल में डाल दिया जाएगा बिना ट्रायल का, कोई ट्रायल देने की जरूरत नहीं है। अगर उसके पास से कोई ऐसा न्यूज़पेपर भी बरामद हो जा रहा है जिसमें लिखा हुआ है कि ब्रिटिशर्स को हटाया जाए, उसका भी आधार बना करके उस व्यक्ति को 2 साल के लिए जेल भेज दिया जाएगा, क्योंकि वो देशद्रोही है। समझ में आ रहा है? सो, इसको अगर देखें तो ये भी सही है, ये भी सही है, ये भी सही है, तीनों सही है। इसके ऊपर एक और पॉइंट याद रखना, नो वकील नो दलील वाला, ठीक है, नो अपील, अपील भी तुम नहीं कर सकते हो, तुम वकील नहीं तुमको देगा, ठीक है, तुम दलील अपना नहीं पेश कर सकते हो। सो, इसका आंसर डी होना चाहिए। गॉट इट ना? चलो आगे, अब इसमें आते हैं खुदाई खिदमतगार में। क्वेश्चन नंबर कितना है ये? 9 है। Consider the following statement. Khudai Khidmatgar was a violent struggle against the British Empire by the Pashtun in Northwest Frontier Province. NWFP का जो रीज़न था, मतलब जो अभी पाकिस्तान का रीज़न है, जो खैबर पख्तूनख्वा वाला रीज़न है, वो सारे रीज़न में कोई खु-, खुदाई खिदमतगार रहते थे जो कि वायलेंट स्ट्रगल कर रहे थे। वायलेंट स्ट्रगल समझते हो ना, जिसमें मार धाड़ होती है। ओके, दूसरा पॉइंट है, it was also called red shirt and it was led by Khan Abdul Ghaffar Khan, locally known as Bacha Khan. ठीक है, अब पॉइंट क्या है कि पहला वाला स्टेटमेंट जो है वो गलत है। It was not a violent struggle. जो खान अब्दुल गाफर खान थे उनको तो सीमांत गांधी कहा जाता था, फ्रंटियर गांधी कहा जाता था, वो नॉन वायलेंस को मानते थे। समझ में आ रहा है? लेकिन ऑफकोर्स उनका जो ऑर्गेनाइजेशन है उसको रेड शर्ट कहते हैं और उनका नाम बाचा खान था।
कोई दिक्कत नहीं है।
तो हम कहाँ से ले लेता है हमको सिलेंडर चाहिए कब मिल जाएगा शाम में आएँगे तो मिल जाएगा।
तो ये जो पॉइंट है वो गलत हो जाएगा, वन गलत, वन गलत, ठीक है, टू सही, कोई दिक्कत नहीं है।
तो दुकान पर
आगे चलें, ओके। कैसा जा रहा है सुमन आपका?
कब तक
मेरा भी तो ऐसे ही गलत हुआ फाइव
एक गलत हुआ है खाली, बहुत अच्छा, ठीक है, गुड। चलिए, मतलब कि और हार्ड थोड़ा बनाना पड़ेगा क्वेश्चन। मॉडल तुम लोगों को ये मीडियम लेवल है, ओके, मीडियम से थोड़ा सा नीचे ही है बहुत सारे क्वेश्चन, लेकिन जो तुम्हारा ट्वेंटी फोर के बाद है वो थोड़ा सा मीडियम लेवल का था। तो देखते हैं आगे, ठीक ना। Who among the following was were founding member of Congress Socialist Party? Congress Socialist Party पढ़ाए हैं तुम लोगों को,
हाँ बोलिएगा।
के संस्थापक कौन थे, लिखवाए भी हैं, आचार्य नरेंद्र देव, राम मनोहर लोहिया, जयप्रकाश नारायण, पीसी जोशी, कौन है? तो सब है, ठीक ना। तो one two three D answer होगा इसका। ओके, नेक्स्ट है consider the following pair, pair है यहाँ पर, यहाँ पर मूवमेंट आंदोलन दिया हुआ है और यहाँ पर उस समय जो वाइसराय हैं वो दिया हुआ है। तो नॉन कॉपरेशन मूवमेंट के समय में ऑफकोर्स लॉर्ड चेम्सफोर्ड थे, ठीक है। सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट के समय में लॉर्ड इरविन थे, क्विट इंडिया मूवमेंट के समय में लॉर्ड वेबल थे। गॉट इट ना, समझ में आ गया? ओके, तो तीनों होगा। Who coined the term Harijan to address the depressed class? The answer would be Mahatma Gandhi. Okay, Mahatma Gandhi में फिर वहीं पर आ जाओगे तुम लोग, पूना पैक्ट के हिसाब से आगे चलोगे। पूना पैक्ट में क्या हुआ था, गांधी जी और अंबेडकर के बीच में एक डील हुई थी कि जो डिप्रेस्ड क्लास हैं, जो दलित क्लास हैं, वो एक इंटीग्रल पार्ट होंगे हिंदुइज्म का ही, वो हमेशा से थे। पर अंबेडकर बार-बार क्या कह रहे थे कि नहीं, उन्हें अलग करना होगा, उन्हें सेपरेट इलेक्टोरेट देंगे। समझ में आ रहा है? गांधी जी इसके सख्त खिलाफ थे, बोल रहे थे कि जो कुरीतियां हैं अगर हमारे समाज में, उसको हमें बदलना है, और उसके लिए वो कंस्ट्रक्टिव वर्क करना चाह रहे थे, वो गांव में जाना चाह रहे थे, वो लोगों के साथ, दलितों के साथ खाना खाना चाह रहे थे। वो ये जो धारणा थी ना कि वो डिप्रेस्ड हैं, छुआछूत की जो धारणा थी, उसको हटाना चाह रहे थे। समझ में आ रहा है? और इसी के लिए वो हरिजन नाम का जो वर्ड है उनका क्वाइन करते हैं। तो मैं तो बहुत शॉर्टकट में बता रहा हूँ, लेकिन ये जो कॉन्सेप्ट है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो पूना पैक्ट भी है जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो answer would be Mahatma Gandhi, Mohandas Karamchand Gandhi.
Which of the following type of agitation was happened during non cooperation movement? जब नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट हुआ तो किस तरह का जो एजिटेशन था, आंदोलन का रूप क्या था, क्या-क्या उस आंदोलन में हो रहा था। ओके, तो आंसर मैं बताता हूँ कौन-कौन सा पॉइंट जो है वो सही है, वो गलत है। Okay, you can see out here boycott of school, college, court, legislative council and foreign clothes. तो ऑफकोर्स क्लोथ्स की तो होलिका जल रही थी तो हो रहा था। Renunciation of government honour and title, सब अपना टाइटल और ऑनर्स दे रहे थे, मैं हटाता हूँ, ये मैं देता हूँ, ठीक है। उसके बाद resignation from government officers, of course Gandhi ji बोल रहे थे, आह्वान कर रहे थे कि आप अपने जितने सारे भी गवर्नमेंट ऑफिसर्स में काम कर रहे हैं उसको छोड़ दें। देखो नॉन पेमेंट ऑफ टैक्सेस जो था ना वो सिविल डिसोबीडियंस का रूप ले लेता है, तो वो नहीं किया गया था। रेलवे स्ट्राइक्स चल रहे थे, स्ट्राइक देखो काम ना करना इज वन थिंग, तो हर जगह नॉन कोऑपरेट करेंगे, आपके कोई भी काम में हम आपका सहयोग नहीं करेंगे। और इंस्टेंसेस ऑफ एसेसिनेशन तो हो ही नहीं सकता है, क्योंकि non cooperation movement, civil disobedience movement, ये जो दोनों मूवमेंट हैं उनसे कौन रिलेटेड है? मिस्टर गांधी। और गांधी का क्या कहना है? नॉन वायलेंस। और यहाँ पर क्या लिखा हुआ है? इंस्टेंसेस ऑफ एसेसिनेशन, ठीक ना, मतलब कि मार धाड़, मतलब कि लोगों को मारना, ठीक है, इंडिविजुअल हीरोइज्म, इसके सख्त खिलाफ है, तो ये भी नहीं होगा। तो सिक्स्थ नहीं होगा और फोर नहीं होगा। Answer would be 1, 2, 3 and 5 only. Consider the following statement regarding Lucknow pact. Lucknow pact वही वाला है जो अभी हम लोग बात कर रहे थे 1916 वाला। ओके, अभी हम लोगों ने अच्छी तरह से बात किया और उसमें महात्मा गांधी का कोई रोल है ही नहीं, इरविन का रोल है ही नहीं। ये तो 1932 में आएगा, ठीक है, गांधी इरविन पैक्ट 1930-31 में, ठीक है, राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस होने से पहले दोनों में क्या होगा, आ, समझौता होगा। वो समझौता के तहत गांधी जी कहाँ जाएंगे?
Second round.
सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस को अटेंड करने जाएंगे। ओके, तो ये 1916 की कहानी है नहीं। In this pact the Congress accepted the communal electorate given to the Muslim in the 1909 Morley Minto reform. ये सही बात है। कम्युनल अवार्ड जो उन्नीस सौ उन्नीस सौ नौ में दे दिया गया था कि ठीक है तुम लोग क्या हो, मुस्लिम हो और तुम लोगों को सेपरेट इलेक्टोरेट चाहिए, यानी कि सिर्फ मुस्लिम ही एक मुस्लिम नेता को चुनेंगे, उसका समर्थन 1916 में किया गया था इस लखनऊ पैक्ट में। और उसी के बाद देखने को क्या मिला, कांग्रेस और मुस्लिम लीग साथ लड़ते हैं ब्रिटिशर्स से। समझ में आ रहा है? Okay, so this would be the correct, one would be wrong, answer would be B.
Then consider the following statement regarding Gopal Krishna Gokhale. Gokhale के बारे में इंपॉर्टेंट पर्सनालिटी है, ऐसे पर्सनालिटी जितने सारे पर्सनालिटी है, मोहनदास करमचंद गांधी, गोपाल कृष्ण गोखले, दादा भाई नौरोजी, ये सारे जो पर्सन है ना उनका कुछ कद है, जिन्ना भी हो गया, ओके, तुम्हारा सुभाष चंद्र बोस हो गए, जवाहरलाल नेहरू हो गए, ये सारे जो पर्सन हैं उनका व्यक्तित्व, उनसे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट तुम्हें जानना ज़रूरी है। आज अगर गोखले आ गया तो कल दादा भाई नौरोजी आ सकता है, ओके, ये बहुत इंपॉर्टेंट है इस टाइप के क्वेश्चन। क्या बोल रहा है, he was one of the prominent leader of the extremist faction of the Congress. Extremist के तो थे ही नहीं ना, वो तो नरम दल के नेता थे। तो पहला जो होगा वो गलत हो जाएगा, जब पहला गलत हो जाएगा तो सी आंसर होगा, कोई दिक्कत नहीं है, बाकी सब सही है। वो गांधी जी के मेंटर भी थे और उन्होंने सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना भी की थी, ठीक है। चलो नेक्स्ट, नेहरू रिपोर्ट में, नेहरू रिपोर्ट जो था, नेहरू रिपोर्ट की कहानी तुम लोगों को याद होगी, ठीक है, 1928 में कैसे नेहरू रिपोर्ट को बनाने की जो कवायद है वो स्टार्ट हुई, किस तरह से साइमन कमीशन का विरोध किया गया, साइमन कमीशन का एक मेंबर बर्किनहेड ने क्या बोला कि क्या तुम लोग एक कंसेंसस बना करके एक संविधान बना सकते हो। उस संविधान बनाने के लिए नेहरू रिपोर्ट, नेहरू जी के अंदर, ये जवाहरलाल नेहरू नहीं मोतीलाल नेहरू के अंदर एक कमेटी बनाई गई जिसके मेंबर में सुभाष चंद्र बोस भी थे, ओके। इस कमेटी ने एक रिपोर्ट पेश की और रिपोर्ट में कंप्लीट इंडिपेंडेंस नहीं था, उसमें था डोमिनियन स्टेटस का मांग। अगर डोमिनियन स्टेटस नहीं देंगे तब जाके कंप्लीट इंडिपेंडेंस की मांग करेंगे। लेकिन उसमें इक्वल राइट फॉर वुमेन भी था और डिमांडेड लिंग्विस्टिक प्रोविजन भी था। टू एंड थ्री था, इनकरेक्ट कौन सा है, तो पहला इनकरेक्ट है। समझ में आया सुमन, गलत हुआ होगा ना आपका?
Yes, sir.
हाँ मुझे लगा ही था। और बोलो कि इजी था।
लेकिन सर लेकिन सर आंसर मेरा ए ही लिखा हुआ है।
अच्छा ये ही है, गलती से सही हो गया।
Yes sir.
ओ, चलो ठीक है, किस्मत है। With respect to the Karachi session consider the following statement. Purna Swaraj was first reiterated in Karachi session, बिल्कुल गलत है, ठीक ना। पूर्ण स्वराज कंप्लीट इंडिपेंडेंस की बात जो है वो लाहौर सेशन की है, okay. It is a special session headed by Sardar Patel. Patel drafted the Karachi resolution. Two and three is correct, okay. चलिए आगे चलते हैं। राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस के बारे में क्वेश्चन है। जिन्ना, अंबेडकर और Madan Mohan Malviya attended all the three round table conference. उन्होंने तीनों राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस को अटेंड किया। मैं बार बार बोलता हूँ, जहाँ ऑल हो ओनली हो वहाँ पर संभल करके चलना है, गलत है ये, ठीक है। Next, Gandhi and Sarojini Naidu did not participate in the, वो सिर्फ गांधी सेकेंड टेबल कॉन्फ्रेंस में ही गए थे, ठीक है, तो ये भी गलत हो गया। तो करेक्ट कौन सा है, तो कोई नहीं, neither one not two, okay. आगे बढ़ते हैं।
पूना पैक्ट के बारे में है, पूना पैक्ट ने अभी बात कर रहे थे पूना पैक्ट के बारे में। Okay, it was signed between Gandhi and Jinnah, बिल्कुल नहीं, गांधी एंड अंबेडकर। ओके, तो वन गलत। It was accepted by the British government as an amendment to the communal award. Communal award के बारे में भी अभी बात की कि रैमसे मैकडोनल्ड ने सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस के बाद फिर दलितों को कम्युनल अवार्ड दिया था, ठीक ना। अब ब्रिटिश गवर्नमेंट को मनाना था कि नहीं ये कम्युनल अवार्ड को हटाओ, तो गांधी जी का और जो अंबेडकर जी का पूना पैक्ट था वो एक तरह का तुम्हारा, आ, अमेंडमेंट की तरह काम किया, ठीक है, कि चलो कॉमनल अवार्ड नहीं मिलेगा, सेपरेट इलेक्टोरेट नहीं मिलेगा, लेकिन पूना पैक्ट जो हुआ है गांधी और अंबेडकर के बीच में वो अब मान्य होगा। समझ में आया? तो of course second was correct, two was correct.
Not correct.
अच्छा इनकरेक्ट है, फिर से वही प्रॉब्लम। इनकरेक्ट कौन सा है इसमें? वन। गुड, ठीक है, आगे चलते हैं। Which of the following was an initiative of Ambedkar? Ambedkar ji का कौन सा इनिशिएटिव था? तो तुम लोगों को जरूरी नहीं है अंबेडकर के बारे में इनिशिएटिव अगर याद है, लेकिन तुम लोगों को इतना तो पता हो कि, कि ऑल इंडिया फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना किसने की थी। तो बस इतना भी याद रह रहा है तो तुम्हें आ जाएगा। थ्री जो है वो नहीं हो सकता है, वन इन टू आंसर होगा, क्योंकि फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना सुभाष चंद्र बोस ने की थी। ओके, नेक्स्ट, तुम्हें क्या करना है, करेक्ट क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में इन चारों घटनाओं को सजाना है। ओके, अब देखते हैं सबसे पहले क्या हुआ था। तो सबसे पहले आ, अगर बात करें तो अगस्त ऑफर दिया गया था ना, आ? नहीं याद है? अगस्त 1940 में, ठीक है, अगस्त ऑफर दिया गया था। उसके बाद सितंबर अक्टूबर में इंडिविजुअल सत्याग्रह शुरू हुई थी। तो सबसे पहले अगस्त ऑफर, फिर इंडिविजुअल सत्याग्रह, फिर क्रिप्स आता है इंडिया में, कुछ लुभावने वादे करता है, वो किसी को पसंद नहीं आता है, तो क्विट इंडिया मूवमेंट शुरू होता है। तो C would be the answer. ठीक है, कुछ ऑफर देगा वो पसंद नहीं आएगा तो आंदोलन शुरू होगा, कुछ ऑफर देगा पसंद नहीं आएगा तो आंदोलन शुरू होगा। इतना तो सिंपल है इसको समझने का तरीका। गलत हुआ?
स्किप मार
अच्छा, स्किप मार दिए थे, गलत बात है स्किप मारना। ठीक है, next, consider following statement about individual satyagraha. वही इंडिविजुअल सत्याग्रह अभी पीछे आया था। ठीक है, इंडिविजुअल सत्याग्रह का कॉन्सेप्ट बहुत सिंपल है।
वार शुरू हो गया है 1939 में। कांग्रेस नहीं चाहता है कि ब्रिटेन का सपोर्ट करे, लेकिन वो समर्थन भी करना नहीं चाहता है, क्योंकि जो इतिहास है वो बताता है कि समर्थन करोगे तो आगे चल के बहुत मारेगा। ठीक है, समर्थन करने पर पिटाई हो रही है, और क्या चाहिए तुम्हें। तो यहाँ पर क्या करना है, अपना जो क्रोध है उसको प्रकट करने के लिए और ज़्यादा प्रॉब्लम भी नहीं कॉज करने के लिए गांधी जी कॉन्सेप्ट लाएंगे इंडिविजुअल सत्याग्रह का। ओके, अब individuals, this involve various leader going to different places individually to break the salt law. Salt law कहाँ, वो तो कहानी खत्म हो गई। ठीक है, वो तो सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट की कहानी थी जिसमें कि गांधी जी मार्च करते हैं, डांडी, डांडी मार्च करते हैं और साल्ट लॉ को ब्रेक करते हैं। ओके, तो यहाँ पर साल्ट लॉ को ब्रेक करने वाला नहीं था, लेकिन ऑफ कोर्स बहुत सारे लीडर्स चुने गए थे हर जगह पर। एक मिनट रुक जाओ, हो जाने दो। तो साल्ट लॉ वाला तो नहीं था। Jawaharlal Nehru was the first satyagrahi identified by Gandhi for the individual satyagraha, ये भी गलत बात है। जवाहरलाल नेहरू सेकेंड थे, ठीक ना, विनोबा भावे, ठीक है, फर्स्ट थे आचार्य विनोबा भावे, ठीक है। तो ये दोनों गलत हो गया। आंसर वुड बी, uh, कौन सा which correct, D, neither one not two. Next चलते हैं। Who was the viceroy of India when the Indian National Congress was formed in 1885? तो यहाँ से भी वही कहानी, मैं क्या बोलता हूँ, कोई भी चीज़ को पढ़ने से पहले वो कहानी पीछे होनी चाहिए। लॉर्ड डफरिन से रिलेटेड क्या कहानी है संध्या, कोई कहानी है? हाँ, इससे क्या पूछ रहे हैं हम, कोई कहानी नहीं है क्या? मैंने लाइटनिंग कंडक्टर वाला कहानी नहीं सुनाया है? ठीक है, हाँ तो सुनाया था तो बोलेगा कौन? हाँ, लाइटनिंग कंडक्टर डफरिन का ही वहाँ पर मैंने यूज़ किया था, क्योंकि तुम अटैच कर सकते हो कोई कहानी को कोई एक, आ, फैक्ट के साथ। 1885 में स्टार्ट हो रही है, कांग्रेस फॉर्म हो रही है, और उस समय जो वाइसराय थे वो लॉर्ड डफरिन थे। हर एक कॉन्सेप्ट को एक कहानी से जोड़ो, दैट्स इट। हिस्ट्री रटने का और कोई तरीका नहीं है, नहीं तो फिर रटो और भूलो। ओके, नेक्स्ट आगे चलते हैं। Which of the following is true about the August offer? It was an effort to win over the support of Indian political leadership for the British war effort. Of course, August offer आ रहा है 1940 में, 39 में वार स्टार्ट हुआ है, और इसलिए आ रहा है क्योंकि इंडियंस का सपोर्ट को जीता जा सके। Okay, next, it was rejected by both the Congress and the Muslim League. इसको रिजेक्ट कर दिया गया कांग्रेस और मुस्लिम लीग दोनों के द्वारा। It was delivered by Lord Wellington, ठीक ना। सो थर्ड जो है वो नहीं होगा, answer would be 1 and 2 only.